तो दोस्तों, ब्लॉक शुरू होने से पहले सब्सक्राइब कर दीजी है कोलंबो, श्रीलंका की कमर्शल राजधानी वैसे इसका इतिहास काफी लबा रहा है उसके पोर्ट के एंचिन इस-वेस्ट ट्रेड रूट के कारण दो हजार साल पुराना इतिहास जिस पर पॉर्चुगीज, डच, ब्रिटिश का साशन काफी समय तक रहा आज भी आपको वो हेरिटेज के रूप में रिफलेक्ट होता नजर आएगा आखिटेक्चर, कॉलोनियल बिल्डिंग, हाई-राइस बिल्डिंग, शॉपिंग मॉल्स के माध्यम से अब लोग का स्वागत कर्णी हूं एक स्री लंका से वैसे हम अभी है कोलंबो के पैटा स्ट्रीट पर और ये काफी प्लेस जाना जाता है और अभी मैं हूं, रेड मॉस के पास आप देख रहे हैं जी और इसे अल जामुल अलफर मस्जिद भी कहा जाता है इसका अखिटेक्चर बहुत खूपसूरत है और 1908 में ये बना हुआ है तो सबसे पहला तंटा होता है कि हमारा सिम कार्ड तो हमें सिम लेना है वैसे एरपोर्ट पे भी आप ले सकते हैं थोड़े से चाजिस ज्यादा हो जाते हैं इसलिए हम लोग ने सोचा कि हम लोग श्री लंका बे आने के बाद लेंगे तो आज के दिन की कॉलम्बो की शुरुवात पेटा स्ट्रीट से है और आप देखने हैं मौस कितना खूबसूरत है वाव वाव बाद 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 पिकल्स ये अलग अलग पिकल्स है और वैसे ताजे पिकल्स हैं 150 रुपीज का एक बॉक्स ये बेसिकली स्ट्रीट वैसी स्ट्रीट है जैसे कि मुंबई को अगर आप लोग जानते हैं तो प्रॉफिट मार्केट या मस्जिद तरफ की और यहां पर आपको सारी चीजे मिल जाएंगी अपर आपको वाचे से लेकर आपको वाचे से लेकर एवरीधिट वेल फ्रेंज आम एक जाएंगी तरीट और इस केजर स्ट्रीट पर बेसिकली होलसेल की शॉप्स हैं जब की हमने अभी देखा की यहां पर मेंधि जो है टेस्ट्राइल प्रॉडक्स मिलते हैं और रेडी म क्लोधिंग मिलते हैं कैप्स मिलते हैं कुछ मैंने वाचेस की दुकान देखी जैसे कि मैंने आपको कहा होलसेल मांकेट है काफी रश है स्ट्रीट पर तो अभी हम है सेकेंड क्रॉस ट्रीट पर और यहां पर भी होलसेल और रीटेल दोनों आपको मिलेंगे और यह मेंली है यहां पर यहां पर आपको यह फ्लेवर देना चाहती हूँ कि यहां पर लोकल्स जो हैं वो किस मार्केट में घूमते हैं हम अभी है प्रिंस्ट्रीट पर और यह भी होलसेल मार्केट है और यही पर प्रिंस्ट्रीट पर ही डच म्यूजियम है वैसे आपको पता नहीं चलेगा आपको बहुत ध्यान रखना पड़ेगा वैसे मैं बता दिया तो आपको पता चल जाएगा वैल दोस्तों यह जो पीछे अर्किटेक्ट्चर दिख रहा है वो डच म्यूजियम का अर्किटेक्ट्चर है लेकिन अभी वो क्लोज है क्योंकि रिनुवेशन का काम चल रहा है तो हम अंदर तुछा ही नहीं सकते पता स्रीट पर यह ओल टाउन हॉल है और बस उसी के करीब यह सी स्रीट है और यहां पर इंडियन रेस्टोरेंट मिल जाएगा आपको वैसे तो यहां पर हमें थोड़ा साउथ इंडियन दिश्स मिल जाती है लेकिन यहां पर दोड़े बडेन और चुड़ टाप मिलेगा तक चात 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 लेकिन अगर आपो खाने में थोड़ी दिकत हो रही है तो यहां पर आकर की इणन पुड़ी कहा सकते हैं वाव 38-40 Mbps दानलोड almost and oh my god uploading is literally good so this is the speed of dialogue set वेल दोस्तो अभी हम सी स्रीट पर गूम रहे हैं और यहां पर जो है सिर्फ गोल्ड शॉप्स आपको दिखाई देंगी हर जगह पर और वैसे जो है यहां पर माना जाता है की जेम स्टोन्स जो हैं वो बहुत ही बढ़ा कॉलिटी के मिलते हैं वेल दोस्तों आपको यह गोल्डन टेंपल दिख रहा है यह जो है सी स्ट्रीट पर है और अगर आपको सिम काड कहीं पर भी ना मिले तो बस गोल्डन टेंपल के बाहर 188 नंबर का शॉप है यह बाला वेल दोस्तों एक चीज़ का ध्यान रखना कि आप गहीं पर भी भूंब रहे हैं तो अपना पास्पोर्ट आपके साथ ही रखेगा आपको साथ ही रखेगा वेल दोस्तों एक टिकेट लेने के लिए अगर आप सार कंट्री बिकाज इंडिया स्री लंका, नेपाल यह सारे सार कंट्री में आते हैं तो सार कंट्री होने एक आरण आपको उसका फायदा मिलेगा टिकेट में वेल दोस्तों श्री लंका का अलफांसो देखना है आपको तो यह है वैसे इनों ने मुझे टेस्ट करने को डिया ठाथा मेठा है जैसे मुंबई का अलफांसो है उसमें हमें जूस ज्यादा फील होता है टेस्ट करने में यह और उसकी जो स्किन होती है वो पतली होती है इसकी स्किन फोड़ी मोटी है तो मैं हूँ यहां पर काउंटर पर और आप देख सकते हैं सिर्पेसा ही पैसा दिया हुआ है मेरी आइडगेड तो यहां पर भी आप मनी एक्सेंज कर सकते हैं और और एक चीज़ भी कर सकते हैं जो कि इनोंने मुझे फ्रेंड ने बताया कि कई लोग ऐसे होते हैं यहां पर काम करते हो और आपर विपॉजित करना है इंडिया में तो इरेक्ली हो यहां पर पैसे दे दे श्री-Langkan rupis और उनका इंडिया और यह लाए इक्जाटली किस ब्ल这个 है एहा है Nós कि जिए काम क zaczy मैं सारी मनी ईक्षेंज के शॉब से देखें एक जूए है वहां पर भाथे बार्टीर के बार्टार एन अपर बार्टीन आसके हैं और वैसे हम जा स्ट्रीट पर है वहां पर बेस्टील आपने ने पर प्रॉम्स सेन्टर और दिखे हे वहां है वर्लट्रेइट सेंटर कर दोस्तोत अफैसे कि स्ट्रीट की गूपसूरती देखो मैं किपनी एक्छी है। यहां पर जो है यह जो है तो पूबिक ठॉप्लीट बने हुए हैं वो अन्डर्ग्राउंड रहा है। ताकि यह बाहर के रोड की जो है स्ट्रीट्स की खूपसूर्ती परकरार रखती है और यह इतना पुराना है लेकिन उन्होंने बहुत अच्छे से इसे कॉंसेप्चुलाइज किया है और अंडरग्राउंड बनाया है बनाया में आपके रखता कि अपके रखता कि अपके बाहर को तरह बनाया है वेल फ्रेंज जहां पर अभी मैं हूँ यह है एकोनोमिक हिस्ट्री म्यूजियम श्रीलंका का का भी खुर्ण कर्षा सिपान से कॉर्ण कर्षा है यह यह अपनी चैसे 10 पैसे झाल यह इस इसे 10 रूपीज आपिए थो विर ववार्वार्ग को दो आर्स एफ ग्रिलंकारा कि हम रु बाहरा इसे जिए रुशन यह रुवार्टिक रुशन कुछ प्रिटीक रॉष्रे और लेफ्टे इस वरकी इन फेली आवस्टे पूर और इंदान फॉर्टन को पुर्टन माजा पुछ वेल दोस्तो अभी हम लोग तुक तुक का मज़ा ले नहीं है तुपिक में बिठाया और यह बता दू कि यहां पे मुझे लोगों की हॉस्पिटालिटी देख करके बहुत अच्छा लग रहा है और वेस्ट बात यह है कि स्ट्रीट डिसिप्लिन इतनी ब्यूडफुल है अगर इंसान वाग कर रहा है जेप्रा क्रॉसिंग से लोग रुख सेल है और यहां पे ड्यूटी नहीं लगेगी नो टैक्स और हम अंदर जाते हैं तेखने के लिए श्री लंका इस नौन फॉर देर जैमस्टोंस और हम यहां पर बहुत ही खुबसूरत खुबसूरत जैमस्टोंस लेके श्री लंका इस नोन फॉर ब्लू सफायर इतना निकलते हैं इतने इतने बड़े पत्थर होते हैं उसमें से तराश के स्टोंस निकलते हैं और इतने इतने स्टोंस निकलते हैं और वो माइनिंग स्टोंस यहां पर है इसमें से निकलते हैं वे दोस्तों लिबर्टी प्लाजा के पास ही है यह शॉप और यहां से आप जैमस प्रेशिस जेमस्टोन इसे यहां परल्स भी बिलते हैं प्रीषियों। देन ब्रुबी मुझे यहां पर लिबर्टी प्लाजा है और यहां पर मर्दानी टू लगे हुई है रानी मुकरजी के उप वाव। मुझे बता होता है तो हम लोग कल जो है आला ने देखने के लिए नाइच छोग वेल दोस्तों अभी जिस तुक तुक में हम बैठे हैं वो तुक तुक जो है मीटर तुक तुक है और इसमें स्टार्ट होता है प्राइस 50 रुपी से 50 LKR कहना पड़ेगा कि कोलंबो जो है वो काफी डेवलप्ट सिटी है और कुछ इसके जो सेक्टर्स है जैसे कोलंबो 1,2,3,5,7 इनकी तो बाती निराली है जहां पर अभी हम लोग है वो एरिया जो है गाला पेस यहां पर आगे पड़ता है यहां पर आपको जो है लगून का सेक तो आपको से पार्थिटेक्ट्चर है और यह रहा प्रेट सेंटर पीछे और हमारी होटल है वहां पर वहां पर अहां पर जो बांब ब्लास्ट हुआ था यहां पर एप्रिल में उसी की वज़े से सिक्यॉरिटी काफी ताइट है यहां पर हमारी भी जो उबेर कैप्ती उसको भी चेक किया था यह है मेरा रूम और वो था दिव्याप का रूम खूसट कहीं का अधिया ना फ्मार्टिंग मार्टाटा है एक्सप्लाॉल करना है जो आपको पीछे इतना बड़ा टावर दिख रहा है वो लोटे स्टार है वैसे उसमें भी हम जा सकते हैं लेकिन अभी रिनुवेशन में है इसलिए अभी नहीं जा सकते वैसे आप जब पैटा मार्केट से निकल करके भार की तरफ आएंगे तो रेल्वी स्टेशन के ही बगल में आपको यह फ्लोटिंग मार्केट दिखाई देगा और फ्लोटिंग मार्केट में वैसे शॉप्स बहुत सारे हैं लेकिन ओपिन बहुत कम रहते हैं वैसे डॉन को यहां आने का बिल्कुल मन नहीं था कि फ्लोटिंग मार्केट में किया है अगर आप सोवेनियर लेकर के जाना चाते हैं तो ओर्डल शॉपिंग मॉल इस बेस्ट प्लेस तो विजट यहां पर आपको ब्रैंड्स के अलावा श्रिलंका की चाय मिल जाएंगी उन्दा कॉलिटी की और व्याजबी दाम में चाय के देश में आगर के चाय को नहीं देखा तो क्या देखा वैसे ये जो टी है वो 34,000 की सिर्फ 40 ग्राम सिनेमोन मिल जाएगा और स्पा प्रोड़क्स भी मिल जाएंगे वैसे हैंडमेड काफी सारे छोटे छोटे मुझे सौवेनियर भी दिखे और यहां का टुक टुक भी टुक टुक भी ब्रैंड है कहीं भी किसी देश में हो आप लेकिन आपको हिल्प करने वाले लोग मिल जाते हैं मुझे बहुत क्वानिक माइग्रेन है और मेरे पास दवा नहीं है केमिस्वाप है जो उसने मना कर दिया कि कोई दवा नहीं उसके पास एक लेडी में मुझे यह दवा दिया है और मैं भी लेने बाला हूं देखते हैं पता नहीं बहुत पेज दर दो रहा है मतों मुझे भी वामेटिंग टेंडेंसी हो रही है मुझे लोदी याँ याँ कर दो आए लुम्मными खाले क्लीर चिट थजज सब साए ह मुआ जाब डब लिस्म अब आए ब्स की अब जाए हुआ क्ईयो हम ऊचे अच algum संब जाज गρा entity वे दोस्तों यह है बॉल्ट्रेट सेंटर जिस्ट लाइक युएस में आपको तो बिल्डिंग्स बॉल्ट्रेट सेंटर की दिखी है वैसा ही आहां पर है और यह गाले पेस के जिस्ट पीछे है दोस्तों यह यह श्रीलंका मेंन बैंक है इस नाम है बनक ओफ सिलवन शिलों नाम जो है बिटिश उस ने रखा था उनके रूल के दौरान और उसके बाद अगें सिलौन से श्रीलंका हो गया लेकिन यह बैंक का नाम अभी भी वही है बैंक ओफ सिलॉन वैसे दोस्तों पहले श्री लंका में आए पॉर्चुगीज और उसके बाद आए डच डच के बाद आए ब्रिटिश और ब्रिटिश को निखालने के बाद हुआ श्री लंका आजाद वैसे ये डच हॉस्पिटल है और इसा अभी भी उन्दा है बहतरी को लंबो सिटी टूर बस जिसका थमनेल आप देख रहे हो वो थमनेल जो है उसके बाद आप लोग सोच रहोंगे कि मैंने बस क्यों नहीं की वेल रीजन वस कि उस बस के तूर में जो है फस्ट फॉल मैं आपको हर इंच को खुद घूम करके नहीं दिखा सकती थी मुझे बस स होता है और लेकिन वो बस रोज नहीं चलती है अगर उसमें ज्यादा लोग नहीं कटा हुए तो वो बस कैंसल हो जाती है और उसके चार्जिस भी कुछ ज्यादा है 25 डॉलर से लेके 30 डॉलर और मुझे ऐसे लगा कि अगर मुझे उस जगे का फील दिलाना है तो बस में नह हो सकता था इसलिए माफ कीजेगा मैंने वो बस नहीं की और मैं आपको गूम के बता रही हूँ तो यहां पर शॉपिंग कोफलेक्स भी है और चलिए देखते क्या क्या है हमारी फ्रेंड जो है उर्वशी आप सब लोगों को यह बताना चाहती है कि उत्राखंड आईए क्योंकि यह हमारे उत्राखंड की बेटी है और इंडिया के खूप सूरज जगों को बिल्कुल देखिए जैसे हम अभी श्री लंका में गूम रहे हैं उसी तरीके से आप इं कि अए कि रहे जो कि तूखेंड गए प्रिफान का में प्रॉश случае श्रीच çek एंड करtu कि पॉबचिए के जσक पुन rabbits होबाई कुए कि